दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि ऐसी एक बहुत बड़ी गलती या फिर ऐसी एक बहुत बड़ी मिस्टेक जो ज़्यादातर लोग इस दुनिया में करते हैं और सिर्फ एक गलती करने की वजह से, जी हाँ दोस्तों, क्या बोला मैंने, सिर्फ एक गलती करने की वजह से उन लोगों को, उनको जो औरत या फिर उनको जो लड़की पसंद है उसको वो ज़िंदगी में कभी भी पटा नहीं पाते। और कभी-कभी ऐसा होता है कि उनको जो औरत या फिर उनको जो लड़की पसंद है ना, वो उसको पटा तो नहीं पाते, पर कोई दूसरा पुरुष आकर उसको पटाकर उनके आंखों के सामने उसको लेकर चला जाता है और ये लोग कुछ भी नहीं कर पाते। दोस्तों, ये जो गलती है ना, ये बहुत बड़ी सीरियस है अगर हम देखें तो। दोस्तों, मैं आपसे गुजारिश करना चाहूँगा कि आज का जो वीडियो है ना वो आप पूरा देखें, क्योंकि आज का वीडियो देखने के बाद और जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो सुनने के बाद मुझे ऐसी आशा है कि ये गलती करना आप भी छोड़ दोगे। और जब मतलब जिस दिन आपने ये गलती करना छोड़ दिया ना, उस दिन से आपको जो भी औरत है फिर आपको जो भी लड़की पसंद है उसको आप जल्दी से जल्दी इम्प्रेस कर पाओगे। और ऐसा दोस्तों नहीं होगा कि वो आपको ना बोलेगी, वो आपको हंड्रेड परसेंट हाँ ही बोलेगी, मतलब आपके प्रपोजल को ठुकराने की बात भी कभी भी नहीं आएगी। दोस्तों, आज का वीडियो पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। दोस्तों देखो, इस दुनिया में दो टाइप के लोग होते हैं, मतलब दो तरह के लोग होते हैं। सबसे पहले जो लोग होते हैं वो दोस्तों कौन से होते हैं कि उनको अगर फॉर एग्जांपल कोई भी लड़की पसंद आ गई तो वो क्या करते हैं कि उसको इम्प्रेस करने के लिए वो मतलब बिल्कुल भी ट्राई नहीं करते हैं। मतलब अगर उनको कोई भी लड़की आज पसंद आ गई तो वो हफ्ते में, मतलब एक हफ्ते के अंदर ही उसको जाकर प्रपोज कर देते हैं। उसको ऐसा बोलते हैं कि आप मुझे बहुत ज़्यादा पसंद हो, आई लव यू. मतलब दोस्तों वो जल्दी प्रपोज करने की गलती करते हैं, जो कि एकदम गलत है। क्योंकि अगर किसी भी औरत को या फिर अगर किसी भी गर्ल को अगर कोई भी पुरुष जल्दी प्रपोज करेगा तो उसके प्रपोजल को वो ठुकराएगी, इसमें कोई बात ही नहीं है, क्योंकि वो औरत उस पुरुष को जानती तक नहीं है। मतलब सामने वाला पुरुष कैसा है, उसका स्वभाव कैसा है, वो इंसान होने के नाते कैसा है, मतलब उसके बारे में उसको कुछ घंटा भी नहीं पता है, तो वो आपके प्रपोजल को ठुकराएगी, ये एकदम जायज़ है दोस्तों। तो कभी भी जल्दी प्रपोज करने की गलती मत करो। उसके बाद दोस्तों जो दूसरे टाइप के लोग होते हैं वो दोस्तों कौन से होते हैं कि अगर उनको कोई भी लड़की या फिर कोई भी औरत पसंद आ गई तो वो ना उसके साथ दोस्ती करते हैं, उसके साथ हमेशा रहते हैं और सालों साल ऐसे ही उसके साथ रहते हैं, पर वो प्रपोज करने की डेयरिंग अपने अंदर नहीं लाते। मतलब उनको ऐसा लगता है कि अगर मैं इसको प्रपोज करूँगा ना तो सामने वाली जो औरत है वो मेरा प्रपोजल ठुकरा देगी या फिर वो औरत मेरे कान के नीचे एक तमाचा मारेगी। मतलब उनको अंदर से डर लगता है कि अगर कुछ हुआ तो, ऐसा हुआ तो, वैसा हुआ तो।
और इस डर के कारण ही वो कभी भी प्रपोज नहीं कर पाते और ऐसे ही दिन बीतते हैं और कोई दूसरा पुरुष आकर उसको इम्प्रेस मतलब कर लेता है और उनके आंखों के सामने वो पुरुष उस औरत को उठाकर ले जाता है और ये पुरुष देखते रहते हैं। तो वो पुरुष दोस्तों गलती कौन सी करते हैं कि जल्दी प्रपोज ना करने की गलती, मतलब समय पर। जी हाँ दोस्तों, मुझे माफ़ कर दो, मैंने गलत शब्द का इस्तेमाल किया, मुझे बताना है कि समय पर प्रपोज ना करने की गलती वो करते हैं। तो दोस्तों आपको ना जल्दी प्रपोज करना है और ना ही देरी से प्रपोज करना है। जब आपको ऐसा लगे कि अगर मैं आज उसको प्रपोज करूँगा तो वो सामने वाली औरत मुझे हाँ बोलेगी, मतलब मेरा प्रपोजल को एक्सेप्ट करेगी, तो उस दिन आपको मौका देखकर चौका मारना है। क्योंकि जो पुरुष मौका देखकर चौका मारना जानता है उससे कोई भी औरत या फिर उससे कोई भी लड़की जल्दी से जल्दी इम्प्रेस हो जाती है। दोस्तों आज की इस वीडियो के द्वारा मुझे आपको यही चीज़ बतानी थी कि ना जल्दी प्रपोज करो ना देरी से प्रपोज करो, जब आपको मौका मिले तब उस औरत को प्रपोज करो जो आपको पसंद है। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।